अब आपके सारे फिसिक्स के देशिन माच जाउब्स का सफाया बस अपने फोन से कुछिन की फोल्टों कीचो अपकर आपकर और तुरंच वीडियो सिलुशन पाऊ डाउलोड कीजिए डाउटन आप अभी है फिर वाच्छाप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार्सो चार्स अब देख वा रहे हो कि यह जो वायर का यह वाला पार्ट है और यह वाला पार्ट है दोनों ओरिजिन के थ्रू पास हो रहे हैं मतलब क्या इतने पार्ट के लिए और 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 इतने पार्ट के लिए है हम लोग इस पर लगाते है बाएसा वार्ट स्लों ठीक है B is equal to mu naught upon 4 pi उपर आ गया i नीचे perpendicular distance if this is a this is a मतलब क्या this value is also a this value is also a तो यह जो है यह distance क्या होगा this distance is root 2a perpendicular distance is root 2a और angle क्या बना रहा है एक side का point का angle बन रहा है 0 तो हो गया sine 0 और दूसरे side का क्या angle बन रहा है this goes to infinity तो यह बन जाता है sine 90 degrees है ना sine 0 is 0 sine 90 is one ओके तो हमें क्या मिला हमें मिला mu naught i upon 4 root 2 pi a यह है हमारा magnetic field ओके बट इसका direction क्या होगा अगर हम लोग right hand thumb rule डालेंगे तो हमें मिल रहा है इसका direction क्या हो रहा है ऐसे perpendicular हो रहा है इस line के साथ क्योंकि यह तो perpendicular distance from origin to this line है ना तो इससे perpendicular हो रहा है अभी आप देख पा रहे हो यह wire जो है जितना इसका x component है उतना इसका y component है मतलब this angle is 45 degree जिसको use करके हमने यह भी निकाला इसका मतलब क्या and this is 90 तो हमें बता है कि this angle will also be 45 degrees 45 degree मतलब क्या 45 degree on xz plane तो इससे हमें इसका direction क्या मिल रहा है direction मिल रहा है minus i cap plus k cap तो यह बन गया हमारा magnetic field vector at origin क की in कि प्रू आपने दो या था हो प्रू пока का कि आपको क अपको का और लो था हमारा ओहा है कि रहा है उसकान को प्रूck up कि आपको काई